निम्नलिखित संख्याओं के समुच्चय का mean यानी माध्य, median यानी माध्यक और mode यानी बहुलक ज्ञात करें। यह है हमारे संख्याओं का समुच्चय यानी सेट। हम पहले माध्य की बात करते हैं। तो अगर कोई हमसे माध्य ज्ञात करने के लिए कहता है तो आमतौर पर यह औसत ज्ञात करना ही होता है। इसे अर्थमेटिक mean या समांतर माध्य कहना ज़्यादा उचित होगा, क्योंकि माध्य भी कई प्रकार के होते हैं। इसके लिए हम सभी संख्याओं को योग करेंगे और उस कुल मौजूद संख्याओं की गणना कर उससे विभाजित कर देंगे। तो हमारा mean माध्य होगा तेईस जमा उनतीस जमा बीस जमा बत्तीस जमा तेईस जमा इक्कीस जमा तैंतीस जमा पच्चीस। और अब इसे कुल मौजूद संख्याओं की गणना कर उससे विभाजित करते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ। कुल आठ संख्याएँ हैं, इसलिए हम आठ से विभाजित करेंगे। इस योग के लिए हम कैलकुलेटर निकाल लेते हैं। हालाँकि इसे खुद से भी हल किया जा सकता था, लेकिन मैं यहाँ समय बचाना चाहता हूँ। 23 plus twenty nine plus twenty plus thirty two plus twenty three plus twenty one plus thirty three plus twenty five. तो इनका योग होगा 206। अब हम 206 को 8 से विभाजित करना चाहते हैं। 206 डिवाइडेड बाय 8 हमें मिलता है 25.75। तो हमारा माध्य होगा 25.75। अब median यानी माध्यक की बात करते हैं। माध्यक ज्ञात करने के लिए हमें सभी संख्याओं को आरोही क्रम यानी असेंडिंग ऑर्डर में लिखना होगा। यहाँ सबसे छोटी संख्या है 20, अगली संख्या है 21, यहाँ 22 नहीं है, हमारे पास दो तेईस हैं। यहाँ आ जाएगा 23 और एक और 23, यहाँ 24 भी नहीं है, यहाँ है अगली संख्या 25। अब ना तो 26 है, न 27, न ही 28। अगली संख्या सीधे 29 है, फिर है 32 और अंत में ये है 33। तो अब इस क्रम में मध्य वाली संख्या कौन सी है? तो यहाँ हमारे पास एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात और आठ संख्याएँ हैं। अरे ये तो हम पहले से जानते थे। तो यहाँ मध्य संख्याएँ दो होंगी। जब भी हमारी ली गई संख्याएँ सम होंगी तो मध्य संख्याएँ हमेशा दो होंगे। तो median ज्ञात करने के लिए हम उनका औसत निकालेंगे। पहले संख्या 23 होगी। ये स्वयं median हो सकती है क्योंकि तीन संख्याएँ इस तरफ है और चार इस तरफ, और दूसरी संख्या 25 होगी। ये भी स्वयं median हो सकती है क्योंकि तीन संख्याएँ इस तरफ हैं और चार इस तरफ हैं।
इसलिए हम इन दो संख्याओं का mean यानी औसत या फिर माध्य लेते हैं। तेईस जमा पच्चीस बटा दो, ये होगा अड़तालीस बटा दो, जो हो जाएगा चौबीस। हालाँकि चौबीस इनमें से एक संख्या नहीं है, इसके बावजूद माध्यक चौबीस होगा। तो ये सेंट्रल टेंडेंसी यानी केंद्रीय प्रवृत्ति ज्ञात करने का एक तरीका है। तो मध्य वाली संख्या ज्ञात करने का कोई एक तरीका नहीं होता है। यहाँ ये एक तरीका है मिडिल वैल्यू यानी मध्य वाली संख्या ज्ञात करने का, और ये एक दूसरा तरीका है मध्य वाली संख्या ज्ञात करने का। अब अंत में हम mode यानी बहुलक की बात करते हैं। ये वास्तव में वो संख्या होती है जो हमारे समुच्चय में सबसे ज़्यादा बार आती है। इस वाले समुच्चय में सभी संख्याएँ एक बार आती है, केवल ये तेईस इस समुच्चय में दो बार आता है। क्योंकि तेईस दो बार आता है, इसलिए ये हमारा बहुलक होगा। 23 will be our mode.